अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज जो हम टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं उसके अंदर एक बहुत ही इंटरेस्टिंग रिसर्च स्टडी है जिसको हम देखेंगे, और वो रिसर्च स्टडी बुनियादी तौर पे छोटे बच्चों के साथ की गई है, प्राइमरी ग्रेड्स के बच्चों के साथ, और वो टेंग्राम्स के साथ की गई है। सो वो एक्टिविटी क्या है, सबसे पहले हम ये देखते हैं। ये एक रिसर्च है जो निक और कैली ने 2021 में की थी और इसमें ये देखा था कि बच्चों की ज्योमेट्रिकल थिंकिंग किस तरीके से हम आ, उनके अंदर इन चीज़ों को सिखा सकते हैं, और ज्योमेट्री से रिलेटेड या ज्योमेट्रिकल थिंकिंग से रिलेटेड जो और इम्पॉर्टेंट मैथमेटिकल और ज्योमेट्रिकल कॉन्सेप्ट हैं वो बच्चों को कैसे सिखाए जा सकते हैं, वो भी प्राइमरी ईयर्स के बच्चों को। तो what they did कि उनके पास एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है जिसको हम कहते हैं मैथ फॉर ऑल, और उसकी टीम के साथ मिलकर उन्होंने एक इंटरेस्टिंग किस्म की एक्टिविटी डिज़ाइन की। और वो एक्टिविटी क्या थी मैं आपको बताती हूँ। उन्होंने बच्चों को एक असाइनमेंट दी थी जिसके अंदर बच्चों ने टेंग्राम्स की यही सेवन पीसेस को लेकर डिफरेंट टाइप्स के Squares बनाने थे। अब आप हैरान होंगे कि डिफरेंट टाइप्स के Squares कैसे बनेंगे। सो, यही असाइनमेंट उन्होंने उनको दी। उन्होंने बताना था कि उनके नाम क्या हैं। उन्होंने जब मल्टीपल Squares बनाए तो उनको कंपेयर करना था कि उसमें क्या डिफरेंसेस हैं, और एक्सप्लेन करना था कि जो वेरियस पीसेस हैं हमारे टेंग्राम के, जब हम उनको हिलाते हैं या उनको आ, पांच पीसेस को, तीन पीसेस को या सेवन पीसेस को मिला के जब हम Squares बनाने की कोशिश करते हैं तो क्या होता है, क्या डिफरेंसेस, क्या प्रॉब्लम्स आती हैं। आ, उन्होंने क्या किया कि उन्होंने डिफरेंट पीसेस को टेंग्राम के मिक्सअप किया, बच्चों के ग्रुप्स बनाए और उन्हें असाइनमेंट दी वैरायटी ऑफ पीसेस को इस्तेमाल करके डिफरेंट Squares बनाने की। अब उनका रिसर्च क्वेश्चन क्या था, what kind of geometrical thinking does the focus task produce in children. ये जब बच्चे डिफरेंट किस्म के Squares बनाएंगे इन्हीं सेवन टेंग्राम पीसेस से, तो किस किस्म की ज्योमेट्रिकल थिंकिंग उनके अंदर डेवलप होगी। अब हम ये देखेंगे कि फाइंडिंग्स के अंदर क्या चीज़ें आती हैं, what they find out. उन्होंने बच्चों को एक्टिविटीज़ दी, बच्चों ने एक्टिविटीज़ की और बच्चों के सामने उन्होंने दो सवाल दिए। पहला सवाल तो ये दिया कि क्या आप तमाम जो Squares आपके पास अवेलेबल हैं टेंग्राम्स के, और उसके साथ पैरेललोग्राम भी मौजूद है और उसके साथ राइट एंगल ट्राइंगल्स भी मौजूद हैं डिफरेंट शेप के, आप कितने ट्राइंगल्स बना सकते हैं, Squares उसके साथ बना सकते हैं, किस किस्म के बना सकते हैं, क्या आप इन सेवन के सेवन पीसेस को मिला के Squares बना सकते हैं या नहीं, और कितनी वैरायटी ऑफ Squares इससे बन सकते हैं। सो बच्चों ने ये टास्क लिया और उसके बाद Squares बनाने की कोशिश की। तो ये हमारे सामने फाइंडिंग्स हैं जो आपको मैं बताने जा रही हूँ। ज़्यादातर बच्चे जो थे वो मल्टीपल पीसेस जो कि एक ही शेप के थे उनको ज्वाइन करके स्क्वायर बनाने में कामयाब हो गए। बहुत कम बच्चे ऐसे थे जिन्होंने चार से ज़्यादा पीसेस के साथ स्क्वायर सक्सेसफुली बना लिया हो। हाँ, लेकिन जो सेवन पीसेस के साथ स्क्वायर बनाना था वो मोस्टली बच्चों ने बना लिया, because that may be issue कि वो ईजी टू मेक था और शायद उसको बनाना जब हमारे पास टेंग्राम आता है तो वो स्क्वायर की ही फॉर्म में आता है और उसी में तमाम पीसेस मौजूद होते हैं। इसके अलावा जिसकी फाइंडिंग्स ये आई जब बच्चों से डिस्कशन की गई, कि बच्चों ने बुनियादी तौर पे ये मल्टीपल टाइप के स्क्वायर्स बनाए कैसे, यानी सेम स्क्वायर तो सेम थे लेकिन उनको डिफरेंट टेंग्रम के पीसेस को मिला के आ, उन्होंने स्क्वायर्स बनाए थे। उसके लिए बच्चों ने डिस्कस किया कि हमने mentally in our own imagination उन्होंने ये सोचा कि कौन सा पीस कहाँ फिट होगा तो प्रॉपर स्क्वायर बन सकता है, किस पीस को वो फ्लिप करेंगे या उसका एंगल चेंज कर देंगे या उसको रोटेट करेंगे आ, तो वो चेंज हो सकता है। ये बच्चों ने मेंटली भी सोचा और फिर उसके बाद उसको फिजिकली एक्टिवली करके भी देखा और उसको ट्राई आउट किया मल्टीपल एक्सपेरिमेंटेशन को जो वो मेंटली सोच रहे थे, जिसको हम कहते हैं कॉग्निटिव थिंकिंग और ज्योमेट्रिकल थिंकिंग। फिर बच्चों ने डिफरेंट किस्म के स्क्वायर कंस्ट्रक्ट किए और आइडेंटिफाई किया कि आ, कुछ ऐसे स्क्वायर्स हैं, आ, एक कम अज़ कम ऐसा ट्रायंगल ज़रूर आता है जिसका जो पूरा एक एंगल है बाकी तमाम एंगल उसको ज्वाइन करके एक स्क्वायर बना पा रहे हैं। So that was a very interesting reading for them. कुछ स्टूडेंट ने वेरीफाइड किया कि जो आ, बड़े पीसेस हैं उनका एक पूरा पूरा एंगल वो यूज़ कर रहे हैं बाकी तमाम स्क्वायर्स को बनाने के लिए। आ, कुछ बच्चों ने आइडेंटिफाई किया कि उनकी जो कंसेप्चुअल ड्राइंग है आ, वो बेहतर हो रही है और आ, वो कंसेप्चुअली पहले सोचते हैं और उसको अपने दिमाग में ड्रॉ आउट करते हैं, ड्रॉ आउट करने के बाद फिर स्क्वायर्स के साथ एक्सपेरिमेंट करते हैं। तो what they find out at the end of the read, उनको ये पता चला कि जो ज्योमेट्रिकल रीजनिंग है इसके अंदर बच्चे क्या सीख रहे हैं, उनको अपॉर्चुनिटी मिल रही है कि वो एक्सप्लेन कर सकें कि ट्रांसफॉर्मेशंस कैसे होती हैं और ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ शेप जो है वो कैसे पूरे के पूरे डिज़ाइन को इफ़ेक्ट कर देती है। अगर हम एक एंगल उसके अंदर से निकाल देते हैं या एक शेप उसके अंदर से निकाल देते हैं तो कैसे पूरा डिज़ाइन जो है वो चेंज हो जाता है, कैसे डिफरेंट एंगल जो हैं वो फैसिलिटेट करते हैं एक आपके पैटर्न को डेवलप करने के लिए। ये जो ट्रांसफॉर्मेशनल थिंकिंग है बच्चों के अंदर वो ये किस तरीके से देख रहे थे, इन एक्टिविटीज़ के थ्रू देख रहे थे और वो उसके अंदर डिफरेंट पीसेस को एक दूसरे के साथ फिट करके देख रहे थे। तो that was a good activity for them जिसके थ्रू वो ज्योमेट्रिकल थिंकिंग और उससे रिलेटेड जो मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट है वो via story and via activity सीख रहे हैं and they are playing the game but actually they are learning geometry.